आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में पूछा division of the cytoplasm is called what. तो जब cytoplasm का डिवीजन होता है तो उस प्रोसेस को हमने क्या नाम दिया है। तो डिवीजन के टाइम पर सबसे पहले दो चीज़ें डिवाइड करती है किसी भी सेल की। जब डिवीजन हो रही होती है तो सेल में क्या क्या कंटेन होता है। सबसे पहले तो सेल की जो बाउंड्री होती है उसके अंदर क्या होता है, cytoplasm होता है। cytoplasm के अंदर क्या होते हैं, ऑर्गेनेलेज होते हैं डिफरेंट टाइप्स के। और एक सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेले क्या होता है cytoplasm के अंदर, वो उसको बोलते हैं हम न्यूक्लियस, जो कि ब्रेन होता है सेल का। तो सेल में जब भी कभी भी डिवीजन हो रहा होता है तो सबसे पहले क्या चीज़ डिवाइड करती है, हमारा न्यूक्लियस डिवाइड करता है सबसे पहले। इस न्यूक्लियस के डिवीजन को हमने क्या नाम दिया है, कैरियोकाइनेसिस। कैरियोकाइनेसिस। यहाँ पे कैरियो का मतलब क्या होता है, कैरियो का मतलब होता है न्यूक्लियस। कैरियो जहाँ पर भी लिखा होता है उसका मतलब होता है न्यूक्लियस, काइनेसिस का मतलब डिवीजन, यानी न्यूक्लियस का डिवीजन। तो उस प्रोसेस को जहाँ पर भी हमारा न्यूक्लियस डिवाइड हो रहा होता है उसको हम बोलते हैं कैरियोकाइनेसिस। फिर जब ऑर्गेनेलिज भी डुप्लीकेट होकर के सेल पे चले जाते हैं तो सबसे लास्ट में क्या डिवाइड होता है, हमारा cytoplasm डिवाइड होता है। cytoplasm के डिवीजन को हम बोलते हैं साइटोकाइनेसिस। साइटो का मतलब यहाँ पे होगा cytoplasm, cytoplasm और काइनेसिस का मतलब हो गया डिवीजन। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, division of cytoplasm is called cytokinesis.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।